हेलो फ्रेंड्स, niskiskitchen में आपका स्वागत है। आज फिर हाजिर हैं हम एक और नई recipe के साथ।
बनाते हैं स्वादिष्ट मिक्स मसाला पराठा। मिक्स मसाला पराठा बनाने के लिए सबसे पहले आटा ले लें, उसमें अजवाइन डाल दें, थोड़ा सा नमक डाल दें और अगर आपको उसको और भी कुरकुरा करना है तो आप उसमें देसी घी या फिर रेगुलर ऑयल का मोयन लगा सकते हैं ताकि जो आपका paratha है वह क्रंची बनकर तैयार हो। अब आप इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लें। आटा आप जितना अच्छा बनाएंगे आपके पराठे उतने ही अच्छे बनकर तैयार होंगे। अब आप इस तरीके से इस पर थोड़ा सा पानी लगाकर इसको फैलाकर साइड कर दें जब तक आपका आटा और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। तब तक हम पराठे के लिए मसाला तैयार करते हैं। हमने एक बाउल ले लिया है और इस बाउल में आपने डाल लेना है आलू का मिक्सचर। आलू में हमने हरा धनिया, हरी मिर्ची डालकर तैयार कर लिया था। अब हम इसमें डाल लेंगे थोड़ा सा पनीर। पनीर में भी हमने नमक, मिर्च और हरा धनिया डालकर रेडी कर लिया है। पनीर डालने के बाद अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज को हमने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। उसमें हरी मिर्च और हरा धनिया, नमक, मसाले डालकर उसको भी तैयार कर लिया था। अब आप इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लें ताकि जो पनीर, आलू और हमारा प्याज है वह इक्वल मिक्स हो जाए। आपने इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेना है ताकि आपके पराठे में इसका टेस्ट इक्वल आए। और आप इसमें थोड़ा सा अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं अगर आप थोड़ा सा खट्टापन अपने पराठे में देना चाहते हैं। हमारा जो मिक्सचर है वह रेडी हो चुका है। इसको रेडी करने के बाद तो चलिए हम अपना पराठा बनाना स्टार्ट करते हैं। आप एक मीडियम साइज़ की लोई ले लें और इस लोई पर सूखा आटा लगाकर इसको थोड़ा सा बेल लें। सबसे पहले आपने इसको हाफ ही बेलना है और इसको बेलने के बाद अब आप इसमें भर दें यह मिश्रण जो कि हमने दो तीन चीज़ों का इकट्ठे बनाया है। अब आप इसकी छोटी-छोटी फोल्ड बना लें और इसकी फोल्ड बनाने के बाद आप उसको पहले थोड़ा हाथों से ही बड़ा करें ताकि जो आपका पराठा है वह फटे नहीं। अगर आपको सिंगल लेयर का पराठा बनाने में प्रॉब्लम होती है तो आप दो, दो छोटी-छोटी लोई लेकर उनको हाफ हाफ बेल लें और उसके अंदर मिश्रण भर के दूसरे, दूसरे लेयर से उसको कवर कर दें और इसको बना लें। इस तरीके से हमने इसको पहले थोड़ा हाथ से बढ़ा लिया है और हाथ से बढ़ाने के बाद आप इस पर हल्के हाथ से बेलन चलाएं ताकि आपका पराठा फटे नहीं। ये देखिए हमारा पराठा बिल्कुल भी फटा नहीं है और बहुत आसान तरीके से हमने इसको तैयार कर दिया है। अब आप गैस पर तवा रखें और जब आपका तवा गर्म हो जाए तब आप उस पर ये पराठा डाल दें और अब आप दोनों तरफ घी या फिर रेगुलर ऑयल डालकर इसको दोनों तरफ से सेक लें।
यह paratha खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। आप इसको ब्रेकफास्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं और बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। आप इस पराठे को अगर बना रहे हैं तो आपको सब्ज़ी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इसको दही या फिर रायते के साथ सर्व कर सकते हैं। यह देखिए, हमने इस पर दोनों तरफ घी लगा लिया है और अब दोनों तरफ घी लगाने के बाद हम इसको दोनों तरफ से कुरकुरा होने तक सेक लेंगे। अब आप इसको दोनों तरफ से पलटते हुए सेक लें। और ये देखिए, हमारा जो paratha है वह सिक कर तैयार हो गया है। हमने इसको हींग के अचार और रायते के साथ सर्व किया है और हमारा स्वादिष्ट paratha बनकर तैयार हो गया है। आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई करें। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन दबा दें और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए स्क्रीन को टच करें। Thank you.